हेलो फ्रेंड्स, एक और प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन। लास्ट ईयर DSSB ने अपने किन्हीं दो एग्जाम में सेम पैटर्न के क्वेश्चन पुट किए थे और जो दोनों का जो मेथड है वो बहुत शानदार और यूनिक मेथड है और सबसे डिफिकल्ट मेथड मानता हूं, क्योंकि ऑन the spot इस प्रकार के पैटर्न को सोचना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो क्वेश्चन देखते हैं अपने, कहता है find the next number in this series. कहता है कि एक सीरीज दे रखी है, इस सीरीज में जो मिसिंग नंबर है अपने को वो फाइंड करना है। अगर आपने मेरा अल्फाबेटिक सीरीज और नंबर सीरीज का लेक्चर देखा होगा तो मैंने आपको बताया था किसी भी सीरीज को सॉल्व करने के लिए एक स्पेसिफिक पैटर्न की नीड होती है। तो उसी प्रकार इस क्वेश्चन को करने के लिए अपने को तीन पैटर्न की आवश्यकता पड़ेगी। तो क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट, पहली सीरीज है पांच, पांच के बाद बारह, बारह के बाद तेईस, तेईस के बाद पचास और पचास के बाद एक सौ इकतालीस। अगर मैं इनका डिफरेंस देखता हूं, देखिए पांच और बारह में डिफरेंस होता है सात का, कितने का? सात का। फिर बारह और तेईस में जो डिफरेंस होता है वो है ग्यारह का, कितने का? ग्यारह का। और तेईस और पचास में जो डिफरेंस है वो है सत्ताईस का, कितने का? सत्ताईस का। पचास और एक सौ इकतालीस में डिफरेंस है वो है इक्यानवे का। अभी तक जब अपनों ने इन दो जो दो टर्म है इनका डिफरेंस देखा तो इससे कोई भी अपने को स्पेसिफिक पैटर्न नहीं मिल रहा। पहले सात का डिफरेंस आ रहा है, फिर ग्यारह का आ रहा है, फिर सत्ताईस का आ रहा है, फिर नाइन्टी वन का आ रहा है। अभी तक अपने को कोई स्पेसिफिक पैटर्न नहीं मिला। अगर मैं और भी आगे चलता हूं, इस सीरीज को और देखता हूं, तो देखिए सात और चार में जो डिफरेंस है, सात और ग्यारह में डिफरेंस है वो है चार का। फिर ग्यारह और सत्ताईस में डिफरेंस देखिए वो है सोलह का। सत्ताईस और नाइन्टी वन में डिफरेंस देखिए वो है सिक्सटी फोर का। तो अब अपने एक पैटर्न देखते हैं। देखिए अगर अंतर के बाद अंतर यानी डिफरेंस के बाद डिफरेंस देखते हैं तो यहां देखिए दो की स्क्वायर बन रही है। किसकी स्क्वायर बन रही है? दो की स्क्वायर बन रही है। फिर किसकी स्क्वायर बन रही है? चार की स्क्वायर बन रही है। फिर किसकी स्क्वायर आ रही है? आठ की स्क्वायर आ रही है। यानी जो इक्यानवे के बाद नेक्स्ट टर्म आएगी उसके और इक्यानवे के बीच में कितने का डिफरेंस होगा? सोलह की स्क्वायर का। तो देखिए सोलह की स्क्वायर कितनी होती है? दो सौ छप्पन। कितनी होती है? दो सौ छप्पन। जब मैं इक्यानवे और दो सौ छप्पन को ऐड करता हूं ना स्टूडेंट, तो ये आता है थ्री फोर्टी सेवन। कितना आता है? थ्री फोर्टी सेवन। लेकिन अभी तक तो हमें क्वेश्चन का आंसर तो मिला ही नहीं, अभी तक तो हमें दूसरा डिफरेंस मिला है। इसमें सात का डिफरेंस है, इसमें ग्यारह का डिफरेंस है, इसमें सत्ताईस का, इसमें इक्यानवे का। अब जो ये दो टर्म है इसमें कितने का डिफरेंस होगा? तीन सौ सैंतालीस का। कितने का डिफरेंस होगा? तीन सौ सैंतालीस का। ये दो सौ छप्पन तो अपने को नीचे वाले डिफरेंस मिला है, जब मैं इन दोनों को जोड़ूंगा तो ये वाला नंबर मिल जाएगा। और ये वाला नंबर कब आएगा? जब इन दोनों के बीच का डिफरेंस होगा। तो मैं एक सौ इकतालीस और तीन सौ सैंतालीस को जोड़ता हूं ना स्टूडेंट तो मेरे पास आता है आठ आठ और चार, यानी फोर एट एट आंसर आता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी है। इसी पैटर्न पर एक और क्वेश्चन है, आपको बताना है कि उसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट, अब क्वेश्चन है, कहता है find the next number in this series. अपने को सीरीज देखिए चार आठ ट्वेंटी वन फिफ्टी नाइन, फिर क्वेश्चन मार्क, then three hundred fourteen. तो अपने को बतानी जो मिसिंग टर्म है इसका आंसर क्या होगा। दोनों क्वेश्चन डीएसएसबी के लास्ट ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं, एक टीजीटी में पूछा गया था और एक पीजीटी में पूछा गया था। तो इसका जो आंसर है, सीरीज का आंसर, आपको पैटर्न फॉलो करना है, यानी एक पैटर्न के बाद फिर पैटर्न बनेगा, वो पैटर्न क्या होगा उससे ये क्वेश्चन सोल्व होगा। और इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे क्या होगा। अगर कोई सीरियस एस्पिरेंट है डीएसएसबी का तो वो जरूर इसका ऑप्शन बताए इसका आंसर क्या होगा। तो देखिए ऑप्शन इसके हैं एक सौ छियालीस, एक सौ चौंतीस, एक सौ पच्चीस और एक सौ इक्यानवे, यानी चार ऑप्शन है अपने पास। तो आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही है।